So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज बात करने वाले हैं हम पावर सेक्टर के स्टॉक्स के बारे में। यहाँ पर काफ़ी बड़ी न्यूज़ है गाइस, जिसकी वजह से पावर सेक्टर में मॉर्निंग में गिरावट आई थी, फिर एक बड़ा उछाल भी हमें देखने को मिला। तो गाइस आगे बढ़ूँ उससे पहले अगर आपने the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो और साथ ही बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि ऐसी न्यूज़ अगर आती है तो मैं आप तक पहुंचा पाऊँ। तो गाइस वही अगर हमारा सेकंड जो चैनल है उसे भी आप सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ पर फाइनेंस से रिलेटेड काफ़ी कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना। सो गाइस चैनल का नाम है लकीन और इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी और मैंने आज ही इस पर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो डाला हुआ है जिससे आपको स्टॉक सिलेक्शन में काफ़ी बड़ी हेल्प होने वाली है। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं हमारी न्यूज़ के ऊपर। सो गाइस आज मॉर्निंग में अगर आप देखोगे तो क्या रीज़न था, क्या रीज़न था कि यहाँ पर पावर सेक्टर में हमें गिरावट का सामना करना पड़ा और यहाँ पर काफ़ी लोग डर गए थे और देखा जाए तो काफ़ी अपसाइड डाउन्स मोमेंटम्स हमें देखने को मिले थे पावर सेक्टर में। और क्या रीज़न है वो आपके सामने है। Utilities and power producer fall as government consider giving state discom four year to clear dues. तो गाइस यहाँ पर जो पावर सेक्टर जो है, यहाँ पर पावर इंडस्ट्रीज़ जो यहाँ पर कंपनीज़ है, उनका जो पैसा बाकी था गवर्नमेंट उनसे पैसा वसूली अब करने वाली है और ये आने वाले चार सालों में ये क्लियर होगा। तो गाइस यहाँ पर मैं सीधे शब्दों में बता रहा हूँ और उस अमाउंट कितना अमाउंट है गाइस, तो वन trillion के आसपास का वो अमाउंट है। Shares of utilities and power producer decline on Thursday after the government said it is it is working on a plan for state-run electricity distributors to pay dues via monthly installment across four years. तो यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स कौन है गाइस, यहाँ पर Adani Green एनर्जी जो उससे रिलेटेड जो स्टॉक्स है, Adani Green एनर्जी आज मॉर्निंग में लगभग सेवन परसेंट गिरा था। फिर Adani Transmission की अगर बात की जाए तो वो भी यहाँ पर लगभग फाइव परसेंट गिरा था। JSW Energy की बात करें तो यहाँ पर वो भी सिक्स परसेंट यहाँ पर उसमें गिरा गिरावट आई थी। Adani Power में गिरावट आई थी और लगभग फाइव परसेंट की, और Tata Power में थ्री परसेंट की। तो ये बीएसई में काफ़ी लगभग काफ़ी तगड़े गिरे थे। और जो IT sector का जो यहाँ सॉरी गाइस IT sector नहीं, जो यहाँ पर यूटिलिटीज़ का जो इंडेक्स है वो यहाँ पर डिक्लाइन हुआ था लगभग थ्री पॉइंट थ्री परसेंट।
तो यहाँ पर जो ड्यूज़ है, जो यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक तरीके से जो रेंट था जो ये डिस्ट्रीब्यूट करते थे सिटी ऑन सिटी, यहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी उसे डिस्ट्रीब्यूट करते थे, हर कामों में हम यूज़ करते हैं गाइस, और उसका ड्यूज़ जो है बाकी है, जिस वजह से स्टॉक्स में गिरावट आई थी। बट यहाँ पर गवर्नमेंट ने एक प्लान बनाया है और आने वाले चार सालों में इसे पूरा किया जाएगा। तो क्या प्लान है? एज ऑन एटीन्थ में डिस्कॉम ऑन ओवर वन trillion, यानी one trillion, so guys lakhs crore में ये अमाउंट है और on generating companies discom be alert to pay dues in up to 48 monthly installation. तो यहाँ पर मंथली इंस्टॉलमेंट है। The move will be save around 19,833 crore on late payment surcharge in the next 12 to 48 month, the government notification said. तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने कहा है कि यहाँ पर जो ड्यूज़ है, जो पेमेंट बाकी है, उसे 48 महीनों की यहाँ पर अलग-अलग यहाँ पर किस्त बनाई जाएंगी और चार सालों के अंदर अंदर यहाँ पर वसूल किए जाएंगे और उसके ऊपर जो चार्ज लगने वाला है उसमें लगभग 19,833 करोड़ जो लेट पेमेंट करेगा उससे सरकार वसूल सकती है। तो यहाँ पर सरकार की, यहाँ पर गवर्नमेंट की ओर पे एक नोटिफिकेशन आया था जिसमें कहा गया है। तो गाइस यहाँ पर स्टॉक्स में गिरावट हमें देखने को मिले। ओके, गिरावट यहाँ पर स्टॉक काफ़ी गिरे भी, आ, कोई सेवन परसेंट गिरा, कोई फाइव परसेंट गिरा, कोई सिक्स परसेंट, कोई फाइव परसेंट, थ्री परसेंट। यहाँ पर ऑलरेडी इंडेक्स थ्री पॉइंट थ्री परसेंट गिरा था। उसके बाद लपक के ख़रीदारी भी आई है और स्टॉक्स ने क्या रिटर्न दिए उसके बाद वो हम देख लेते हैं। सो Tata Power की बात करें तो मॉर्निंग में Tata Power गिरा था, फिर एक तेज़ी हमें देखने को मिली। Tata Power लिमिटेड में आप देखोगे तो दो सौ तेईस रुपये पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। दो रुपये दस पैसे तक की बढ़त हमें इस शेयर में देखने को मिली है। Zero point ninety five percent के हिसाब से स्टॉक बढ़ा है। वही बढ़े आगे तो बात करें अगर Adani Power की, तो Adani Power भी काफ़ी हद तक गिर गया था मॉर्निंग में, फिर फिर से रिकवरी आई। सरकार ने यहाँ पर भले ही उन्हें वार्न किया है, बट उसके ऊपर आपको प्लान, प्लान भी एक दिया है और बिल्कुल उस प्लान के हिसाब से कंपनीज आराम से अपना पैसा दे सकती हैं। बट गाइज यहाँ पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये जो लोड पड़ने वाला है वो अडानी ग्रुप पे ज़्यादा पड़ सकता है, क्योंकि अडानी ग्रुप में अगर देखो जो Adani Transmission हो गया, Adani Power हो गया और फिर Adani Green हो गया, तो इन्हें तीनों ही कंपनियों को ये पैसा देना होगा। और अभी अगर Adani Power ने भी रिकवरी अच्छी खासी बताई थी, Adani Power लिमिटेड ने तीन सौ चौदह रुपये तीस पैसे पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी, चौदह रुपये पचानवे पैसे तक स्टॉक बढ़ा था four point ninety nine percent के हिसाब से। और JSW Green Energy की अगर बात करें, JSW Energy Limited की, तो दो सौ इक्यासी रुपये पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी थी और सात रुपये पचास पैसे तक स्टॉक ये भी बढ़ा है two point seventy four percent के हिसाब से।
अब जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है Adani Transmission. यहाँ पर काफ़ी तगड़ा ये शेयर है अडानी ग्रुप का, Adani Transmission लिमिटेड। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो हज़ार एक सौ बयानवे रुपये तीस पैसे के पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। एक सौ चार रुपये पैंतीस पैसे तक स्टॉक बढ़ा है, फाइव परसेंट तक की बढ़त हमें देखने को मिली है। और गाइस इस पर एक डिटेल्ड वीडियो जो अडानी के ग्रुप, अडानी जो स्टॉक्स हैं उनके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो भी मैंने डाला हुआ है लकिन पे, बिल्कुल लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके आप देख सकते हो कितना डेप्ट है अडानी की कंपनियों पे, और मैंने बताया। और यहाँ पर एक सौ चार रुपये तक के भी स्टॉक बढ़ा, आज अच्छे खासे इसने रिकवरी बताई है। साथ ही अगर बात कर लें यहाँ पर जो नेक्स्ट स्टॉक है हमारा Adani green energy limited. Adani green energy limited में भी अगर आप देखोगे तो जो स्टॉक है वो यहाँ पर दो हज़ार एक सौ अट्ठानवे रुपये जीरो पाँच पैसे पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी। दस रुपये सत्तर पैसे तक स्टॉक बढ़ा है और zero point forty nine percent के हिसाब से इसमें बढ़त देखने को मिली है। हालांकि अडानी, Adani power, Adani transmission के मुकाबले Adani Green में इतनी बढ़त नहीं देखने को मिली, बट जो J S W, J S W energy है, अड़ा, अड़ा, पर Tata Power है, उसमें भी हमें एक अच्छी बढ़त देखने को मिली है। तो गाइस Tata Power की बात करूँ तो Tata power to expand its clean energy by five times in next five year. तो यहाँ पर बिजनेस को एक्सपेंड करने की बात चल रही है। M C A T, M C A T Davos की ओर से कहा गया है यहाँ पर Tata power expand its clean energy by five times in five years. तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ है अभी, और Tata Power आने वाले पाँच सालों में काफ़ी तगड़ा ग्रो करने वाला है, जिस वजह से भी काफ़ी तगड़ी इसमें गिरक खरीदारी आई है। और आज बिल्कुल इसने लो लगाया था दो सौ दस रुपये का, आप देख सकते हो, बट हाई भी लगाया दो सौ चौबीस का और दो सौ बाईस पे क्लोजिंग दे दी। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यहाँ पर काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर की है मैंने पावर सेक्टर के लेकर, इलेक्ट्रिसिटी के सेक्टर को लेकर। तो वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.